हलो बच्चों इस वीडियो में हम पढ़ेंगे चैप्टर डिग्री ओव कमपेरिसन उससे पहले हम कुछ वाम अप एक्सरसाइज करते हैं यहां पर बच्चों एक पैसिज दिया हुआ है वॉलीवूड एक्टर के बारे में तो हमें उनमें से एड्जेक्टिव्स को अंडरला आफट्वड फिसीक यह उनकी अजेक्टिव 2 है जरी नाज राओं ओंड थे को इन लेंगे प्रीजल डो चीजल को अंडरलाइं करेंगे यहाँ प्रूडिंग इस फ्रेक्रीजृ नेगा पहल थेक ब्लैक हेयर में थीक और बलैक तू एंवेंबल फिजल नेगरेंगे हैं र रिप्लिंग बाइसेप्स में रिफिलीं को अंदरलाइन करेंगे, फ्लेट कमी में फ्लेट को अंदरलाइन करेंगे, Six-Pack, Abdomen में Six-Pack को, He is Light-Footed, Light को अंदरलाइन करेंगे, and Superb Dancer में, Superb को अंदरलाइन करेंगे, His infectious open smile में, infectious और open को, Respectful Behavior में, respectful को and endured him towards one and all इस तरह से हम यह पर जितने भी adjectives हैं उन सब को underline करें तो बच्चों adjective क्या होता है an adjective is used to describe a noun and pronoun इसको हम एक या person या एक चीज को दुसरे से compare करने के लिए भी use करते हैं तो वो तरीके जिस पे हम compare करते हैं उनको हम degrees of comparison बोलते हैं जैसे इशान इसे टॉल बॉय अट्विक इस टॉलर देन इशान एंड तनमे इस दा tallest of the three तॉल टॉलर और टॉलेस्ट यह जो एड्जेक्टिव वर्ड टॉल है उसकी त्री अलग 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 form फोगे तो पैहले sentence में हमें पता चल रहु है कि इशान की कौलिटी के बारे में कि इशान लंबा यह तो यह पॉजिटिव डिग्री को गई और तॉलर वर्ड कंपरिटिव डिग्री तो अब हम comparative और superlative डिग्री बनाने के तरीकों के बारे में पड़ेंगे बच्चों सबसे पहले हम positive डिग्री में ER लगाकर comparative डिग्री और EST लगाकर superlative डिग्री बनाते हैं जैसे जो भी adjective word है उसे positive degree में जो word है जैसे long है तो er जोड़ा तो longer यह comparative degree और longest यह superlative, rich, richer, richest, strong, stronger, strongest, इस तरह से हम degrees बनाते हैं, इसके बाद दूसरा तरीका होता है, जो adjective word e जिनके last में आता है, उनमें हम सिर्फ r और st जोड़ते हैं, r comparative degree के लिए और st superlative degree के लिए, जिसे fine, final, finest, pure, purer, purest, noble, nobler, noblest. इसके बाद अगले तरीके में जो adjective word y से end होते हैं, उनके पहले consonant होता है, उसमें y की जगह पर i-e-r comparative के लिए और i-e-s-t, i-e-s-t superlative के लिए add करते हैं, जैसे easy का easier, easiest, happy का happier, happiest. next में positive word जो है, अगर उसमें एक syllable है, तो और जो single consonant से end हो रहा है, और तीसरा जो short vowel है उसके पहले, तो उसमें double consonant है, तो उसमें e-e-r और e-e-s-t जोड़ देते हैं, जैसे fat है, तो fatter हो जाएगा, double t हो जाएगा, e-e-r, जैसे पहले wobble है, और fattest, और जैसे gay है, इससे पहले भी wobble है, तो gayer, gayest, hot का hotter, hottest, thin का thinner और thinnest, कुछ adjectives होते हैं, जो comparative और superlative डिगरी में more और most लगाकर बदले जाते हैं, जैसे difficult का comparative, more difficult, और superlative, most difficult, इसी तरह faithful का more faithful, most faithful, interesting का more interesting, most interesting, कुछ adjectives irregular होते हैं, उनकी comparative और superlative डिगरी, positive डिगरी से नहीं बनाए जाते हैं, उनका नयाई वर्ड होता है, जैसे की bad, worse, worse, good, better, best, little, more, most, little, less, least, कुछ शर्द होते हैं, जो positive डिगरी में जो adverb हैं, उन adjectives को comparative और superlative डिगरी में आलग वर्ड हो जाते हैं, जैसे in का inner और innermost, out का outer और outermost, अप का upper और uppermost, अब हम इससे जुड़ी हुई activity करते हैं, यहाँ पर बच्चों हमें इस table को complete करना है, यहाँ पर जो भी fill in them lengths हैं, उसकी डिगरी लिखनी हैं, जैसे active, more active, most active, weak, weaker, weakest, bright, brighter, brightest, short, shorter, shortest, fast, faster, fastest, इस तरह से हम इन डिगरी को complete कर सकते हैं, इसके बाद next activity में बच्चों हमें adjectives की correct form लिखनी हैं, जैसे की yes looks tall, but his sister is taller, bangos are sweet, but grapes are sweeter, you are good in English, but your friend is better, Delhi is the most popular city in India, Maida is near to Delhi, but Gurgaon nearest, Sia is the responsible girl, but her sister is more responsible, most responsible girl in the family, इसके बाद next activity में बच्चों कुछ help box में adjectives दिये गए हैं, उनकी super native degree से fill in the blanks हो complete करना है, you see the Ramayan is known as the world's oldest topic, the Burj Khalifa in Dubai is the tallest building in the world, Mercury is the nearest planet to the sun, hummingbird is the heaviest, smallest bird in the world, elephant is the heaviest animal in the world, the deepest location of the earth is in the Pacific Ocean, इस तरह से हम इसको complete कर सकते हैं, next activity में बच्चों हमें bracket पे दिये गए adjective की proper form से sentence complete करने हैं, you see we have bought a new house, there is no other animal faster than the loin, my sister is more intelligent than me, it is the sharpest, sharpest scissors I have ever used, my young brother is a government employee, the ice is thicker than water, iron is harder than any other matter, इस तरह से हम इसको complete कर सकते हैं, next activity में बच्चों हमें bracket में दिये गए adjective की comparative form लिखने हैं, जैसे की my dress is neater, more neat, या neater than his, daughters are said to be more loving than sons, my father is happier since I stopped walking night trips, her jokes are more funny than his pranks, the movie is definitely more exciting than the book, thank you